नमस्कार, मैं हूं अंशिका दुबे। स्वागत है आपका Vistaar News में। खबरों की शुरुआत करेंगे फटाफट अंदाज में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के रूस दौरे के बाद अमेरिका ने माना भारत में रूस यूक्रेन युद्ध रोकने की ताकत। व्हाइट हाउस की प्रवक्ता का बयान, रूस के साथ भारत के रिश्ते इतने मजबूत हैं कि भारत रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध रोक सकता है। ऑस्ट्रिया पहुंचे पीएम मोदी, एयरपोर्ट पर मिला गार्ड ऑफ ऑनर। होटल में भारतवंशी समुदाय से की मुलाकात, स्वागत में बजाई गई वंदे मातरम की धुन। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के जन्मदिन पर पीएम मोदी ने दी बधाई। सोशल मीडिया एक्स पर लिखा, एक मूल्यवान कैबिनेट सहयोगी, सेवा के प्रति प्रतिबद्धता रहने वाले नेता को जन्मदिन की ढेरों शुभकामनाएं। महाराष्ट्र में 11 सीटों पर एमएलसी चुनाव, बीजेपी सबसे मजबूत, 9 सीटें जीत सकती है महायुति। क्रॉस वोटिंग हुई तो कांग्रेस पवार उद्धव को फायदा। मध्य प्रदेश, पश्चिम बंगाल, बिहार समेत कुल 7 राज्यों की 13 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव आज। सभी 13 विधानसभा सीटों के 13 जुलाई को आएंगे नतीजे। 10 सीटें विधायकों के इस्तीफे और 3 सीट मौजूदा विधायक के निधन की वजह से हुई थी खाली। अमरवाड़ा विधानसभा उपचुनाव के लिए वोटिंग शाम 6 बजे तक होगी वोटिंग। मुख्य मुकाबला बीजेपी कांग्रेस के बीच। गोंडवाना गणतंत्र पार्टी ने भी उतारा अपना उम्मीदवार। उन्नाव में भीषण सड़क हादसा, टैंकर और बस के बीच हुई थी टक्कर। हादसे में 18 यात्रियों की मौत, 30 यात्री गंभीर रूप से घायल। बिहार से दिल्ली जा रही थी बस। उन्नाव सड़क हादसे को लेकर सीएम योगी आदित्यनाथ ने लिया संज्ञान। मृतकों के परिजनों के प्रति सीएम ने संवेदना व्यक्त की। सभी घायलों के समुचित उपचार के लिए दिए निर्देश। उन्नाव में हुई सड़क दुर्घटना पर पीएम मोदी ने जताया दुख। सोशल मीडिया एक्स पर पोस्ट कर लिखा, जिन लोगों ने अपनों को खोया है उनके प्रति मेरी संवेदनाएं। राज्य सरकार की देखरेख में स्थानीय प्रशासन पीड़ितों की हर संभव मदद में जुटा। देश में बारिश ने मचाया कोहराम। उत्तराखंड में भारी बारिश से 3 लोगों की मौत। असम में अभी भी 17 लाख लोग बाढ़ से प्रभावित। 7 राज्यों में बारिश का रेड अलर्ट। मोहन कैबिनेट की अहम बैठक, सभी मंत्रियों के साथ सीएम मोहन ने की विकास कार्यों की चर्चा। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की अध्यक्षता में मंत्री परिषद की हुई बैठक। कैबिनेट मंत्री बनने के बाद भी रामनिवास रावत बैठक में मौजूद नहीं। पोर्टफोलियो होने के बाद ही अगली बैठक में होंगे नजर। भोपाल में बीजेपी जिला कार्य समिति की बैठक का आज दूसरा दिन। 15 जुलाई तक मंडल स्तर पर होगी कार्य समिति की बैठकें। हारे हुए बूथों पर होगा भाजपा का फोकस। हर बूथ पर पार्टी को मजबूत करने पर किया जाएगा मंथन। एमपी के राजगढ़ जिले के ब्यावरा में निर्माणाधीन मकान गिरा, एक की मौत, 4 घायल। 3 घंटे चला रेस्क्यू। घायल मजदूरों को सिविल अस्पताल में कराया गया भर्ती। राजगढ़ में निर्माणाधीन मकान गिरने से एक व्यक्ति की मौत होने पर मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने जताया दुख। मृतक के परिजन को 4 लाख की आर्थिक सहायता देने के दिए निर्देश।
विजयपुर की सीट हुई खाली, जल्द होंगे उपचुनाव। विधानसभा स्पीकर नरेंद्र सिंह तोमर ने स्वीकार किया रामनिवास रावत का विधानसभा इस्तीफा। 8 जुलाई को रामनिवास रावत ने ली थी कैबिनेट मंत्री की शपथ। मुख्यमंत्री आवास पर पहुंचे हरियाणा के पूर्व सीएम मनोहर लाल खट्टर। सीएम विष्णुदेव साय ने किया जोरदार स्वागत। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष किरण देव, मंत्री, सांसद भी रहे मौजूद। केंद्रीय विद्युत, आवास एवं शहरी मामलों की समीक्षा बैठक में शामिल हुए मनोहर लाल खट्टर और सीएम विष्णुदेव साय। अधिकारियों के साथ मंत्रालय के विकास कार्यों पर हुई बातचीत। केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कार्यकर्ताओं को दी सलाह, कहा दिशा और गति ठीक रखें, 2047 के जो पैरामीटर हैं उसको लेकर आगे बढ़ना है, सरकार की योजनाओं को घर घर तक पहुंचाना है। रायपुर में केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल खट्टर का बड़ा बयान, लता उसेंडी को लेकर दिया था बयान, कहा उत्साह जिस हिसाब से है मंत्री बन जाएंगी। कांग्रेस मुख्यालय राजीव भवन में हुई कांग्रेस की महत्वपूर्ण बैठक। पीसीसी चीफ दीपक बैज, पूर्व सीएम भूपेश बघेल समेत तमाम कांग्रेस के नेता रहे मौजूद। विधानसभा सत्र में सरकार के खिलाफ घेराव की बनाई रणनीति। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने पीएम के रूस दौरे पर जताई खुशी, कहा हमारे लिए सौभाग्य की बात है, पीएम मोदी को रूस संघ ने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से किया सम्मानित। सफाई कामगारों की मुख्यमंत्री आवास के घेराव को लेकर पूर्व सीएम दिग्विजय सिंह का बयान, कहा मेरे शासनकाल में जो कर्मचारी संविदा में थे उनको परमानेंट किया गया, उसके बाद आज तक सफाई कामगार परमानेंट नहीं हुए। मध्य प्रदेश के शासकीय महाविद्यालयों में भी लागू होगा ड्रेस कोड, मामले पर सियासी बवाल शुरू। आरिफ मसूद बोले हिजाब और बुर्के को हटाना चाहती है सरकार। रीवा सांसद फिर एक बार आए सुर्खियों में, जनार्दन मिश्रा ने अपने हाथों से की टॉयलेट की सफाई, शौचालय में गंदगी देख सांसद खुद सफाई में जुट गए। भोपाल में संविदा आंगनबाड़ी कार्यकर्ता पंचायत सचिवों के बनेंगे आयुष्मान कार्ड, 3 लाख से ज्यादा कर्मचारियों को मिलेगा मुफ्त में इलाज। 4 जुलाई से बंद बसों का संचालन में लगा ब्रेक, 149 बसों का संचालन बंद, हड़ताल पर बैठे हैं बस कर्मचारी। नर्मदापुरम में भीषण सड़क हादसा, हादसे में 5 की मौत, करीब 6 लोग घायल, पेड़ से टकराने पर हुआ था हादसा। घायलों को जिला अस्पताल में कराया गया भर्ती, पिपरिया बरेली मार्ग के सांडिया के समीप हुआ हादसा। भोपाल के हमीदिया अस्पताल में छत का हिस्सा गिरने का मामला, एमपी मानव अधिकार आयोग ने लिया संज्ञान, जन सुरक्षा के लिए उच्च अधिकारियों को मामले की जांच करने के दिए निर्देश। रायपुर में आज बालौदा बाजार जाएंगे भिलाई विधायक देवेंद्र यादव, पुलिस करेगी हिंसा मामले में पूछताछ, पहले 9 जुलाई को होनी थी पेशी।
बलौदा बाजार में ट्रक को हाईवा ने मारी टक्कर, हाईवा के अंदर फंसे ड्राइवर और कंडक्टर। हादसे के बाद मेन रोड पर लगा जाम, बचाव काम में जुटी पुलिस। मुरैना में आजादी के 77 साल बाद भी जिले के कई गांव मूलभूत सुविधा से वंचित, न सड़क और न ही पीने के लिए साफ पानी। लोग कई बार कलेक्ट्रेट में कर चुके हैं शिकायत। मुरैना में जिले के जौरा कस्बे में एक व्यक्ति की लाश मिलने से मचा हड़कंप, परिजनों को हत्या की आशंका, पुलिस मामले की जांच में जुटी। मध्य प्रदेश के सिंगरौली जिले में बैंक फ्रॉड के मामला आया सामने, एक व्यक्ति के बैंक अकाउंट से गायब हुए 3 लाख रुपए। शिकायत लेकर पीड़ित पहुंचा पुलिस थाने, एमपी से मामले का संज्ञान में लिया। नीमच में नारकोटिक्स ब्यूरो की बड़ी कार्रवाई, 2000 किलो से ज्यादा डोडा चूरा किया जब्त। राजस्थान की नागौर जिले में हुई कार्रवाई, साथ ही ट्रक चालक को हिरासत में लिया गया। सरगुजा जिले में हुआ Vistaar News का बड़ा असर, हरकत में आया प्रशासन। पीएम आवास योजना में हुई गड़बड़ी को लेकर कलेक्टर ने सीईओ को पद से हटाया। बीजेपी के प्रदेश सह प्रभारी सतीश उपाध्याय ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से दिल्ली में की मुलाकात। सतीश उपाध्याय ने सौजन्य भेंट कर दिया आभार व्यक्त। दोनों के बीच संगठन को गति देने के विषयों पर हुई चर्चा। कोरिया में शराब में मिलावट का खेल, आबकारी विभाग ने बनाई कार्रवाई की रणनीति। शराब की बोतलों में नकली ढक्कन और होलोग्राम लगाए जा रहे। कांकेर में बंद पड़े गौठानों को बनाया ट्रेनिंग सेंटर। युवक युवतियां हर दिन आर्मी में भर्ती के लिए करते हैं तैयारी। क्षेत्र में कोई मैदान नहीं होने के कारण गौठानों को ट्रेनिंग सेंटर बनाने का लिया फैसला। भोपाल के बावड़िया कला में बजरंग दल के कार्यकर्ताओं ने किया चक्का जाम। कार्यकर्ताओं का आरोप, पुलिस ने किया दुर्व्यवहार। बजरंग दल ने प्रशासन के खिलाफ की नारेबाजी। मध्य प्रदेश के मऊगंज जिले में सरपंच की दादागिरी का मामला। महिला अधिकारी के कार्यालय में घुसकर एक सरपंच ने जमकर मचाया उत्पात। कंप्यूटर सिस्टम को पहुंचाया नुकसान, जरूरी दस्तावेजों को किया नष्ट। पूरी घटना सीसीटीवी में हुई कैद। गरियाबंद में निवेशकों के चिट फंड में डूब पैसा वापस मिलने की जागी आस। कार्यवाही की फाइल की नए सिरे से होगी कार्यवाही। अपर कलेक्टर ने जिले के सभी 5 अनुभाग में एसडीएम को बॉन्ड जमा करवाने के दिए निर्देश। अंबिकापुर में नए नियमों ने बिगाड़ा नगर निगम चुनाव का समीकरण, नेताओं की उड़ी नींद। कांग्रेस का आरोप, अफसरों ने बीजेपी के इशारे में वार्डों का परमिशन किया। भाषा में बात करने के लिए की बात। गरियाबंद के बीरीघाट गांव में सरपंच सचिव को हटाने की मांग। 30 ग्रामीणों के एक प्रतिनिधि मंडल ने कलेक्टर जन प्रदर्शन पहुंचकर की शिकायत। भोपाल में फूड विभाग की बड़ी कार्रवाई। फूड विभाग की टीम ने बजरिया इलाके में ऑटो पकड़कर 30 डलिया मावा किया जब्त। पकड़े गए मावा को सैंपल के लिए भेजा गया। तहसीलदार और नायब तहसीलदार की हड़ताल आज। नायब तहसीलदार से मारपीट से है आक्रोशित अधिकारी। कार्यालय में सुरक्षा देने समेत 7 सूत्रीय मांग को लेकर हड़ताल। मांग पूरी नहीं होने पर अनिश्चितकालीन हड़ताल की चेतावनी। मध्य प्रदेश में बारिश का दौर जारी। प्रदेश में 2 सिस्टम एक्टिव, 16 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। निमाड़ रीजन में तेज बारिश का अलर्ट।
रायपुर में आज रहेगा सामान्य मौसम। प्रदेश के 20 जिलों में औसत से कम बारिश। दुर्ग में बारिश होने की संभावना कम, अच्छी बारिश के लिए करना पड़ेगा इंतजार। मुरैना के पहाड़गढ़ इलाके में भारी बारिश के चलते सोन नदी में उफान, बाढ़ से कई गांवों का संपर्क टूटा, लोगों का जीवन हुआ प्रभावित। एमसीबी में पति ने पत्नी को उतारा मौत के घाट, पैसे और मोबाइल के विवाद में पति ने डंडे से पीटकर पत्नी की रख डाली हत्या। मनेन्द्रगढ़ थाना क्षेत्र की चनवारी डांड बैगपारा की घटना। सक्ती पुलिस की नई पहल, औषधि विभाग के साथ चलाया गया दवाई दुकानों में चेकिंग का अभियान। ड्रग्स नशे के व्यवसाय में रोक लगाने को लेकर चलाया ये अभियान। अलीराजपुर जिले में एक और भ्रष्टाचार का मामला, खाद्य नागरिक आपूर्ति विभाग के अधिकारियों पर रिश्वत लेने का आरोप, कलेक्टर शिकायतों पर नहीं दे रहे ध्यान। मध्य प्रदेश के डिंडोरी जिले में शराबी शिक्षकों के हौसले हुए बुलंद। माध्यमिक शाला में पदस्थ शिक्षक संतोष अहिरवार रोज नशे में धुत पहुंचे स्कूल। जांच टीम ने शराबी शिक्षक संतोष अहिरवार के खिलाफ बनाया पंचनामा। महाकाल मंदिर के आउटसोर्स कर्मचारियों का धरना प्रदर्शन फिर शुरू। कर्मचारियों की वेतन में बढ़ोतरी की मांग, कर्मचारियों का आरोप बेफिजूली काटा जा रहा वेतन। बीजापुर के धनगोल गांव में बारिश से जीवन अस्त व्यस्त, सड़कें कीचड़ से बनी दलदल, गांव तक नहीं पहुंच पाती एम्बुलेंस। ग्रामीणों ने खुद जिम्मा लेकर आवाजाही के लिए बनाया पुल। सक्ती में 55 बोरी पीडीएस की चावल पिकअप से जब्त। एसडीएम अरुण सोम ने चावल किया जब्त। एसडीएम को चावल बेचने की मिली थी सूचना। राजपारा के महामाया पीडीएस का संचालक बेच रहा था चावल। भोपाल में एसआई ने खुद को गोली मारकर की खुदकुशी। नेहरू नगर के पुलिस लाइन में अपने घर की मारी गोली। ट्रैफिक पुलिस तैनात थे एएसआई। कमलानगर पुलिस कर रही मामले की जांच। बिलासपुर में ऑनलाइन ठगी का एक अजीबोगरीब मामला आया सामने। शादी के नाम पर 1 करोड़ 39 लाख रुपए की ठगी। आरोपी ने काल्पनिक लड़की बनकर शादी का दिया झांसा। पुलिस ने आरोपी को किया गिरफ्तार। रायपुर में जल्द ही उत्कृष्ट खिलाड़ियों की होगी घोषणा। संचालनालय स्तरीय नियम संशोधन समिति पेश करेगी रिपोर्ट। उत्कृष्ट खिलाड़ी नीति 2007 में किया जा रहा है संशोधन। मध्य प्रदेश के बालाघाट में ई रिक्शा चालक की गुंडागिर्दी से परेशान एसएएफ जवान का परिवार, कलेक्टर से की शिकायत। पीड़ित का आरोप, पुलिस नहीं कर रही कोई कार्रवाई। गरियाबंद के राजिम नगर पंचायत के सैकड़ों लोग पहुंचे तहसील कार्यालय। एक सूत्रीय पट्टे की मांग को लेकर किया धरना प्रदर्शन। आवास विहीन होने के बावजूद पीएम आवास की नहीं मिली मंजूरी। बारिश में नक्सलियों के खिलाफ चला अभियान। डीआरजी के जवानों ने बीना गुंडा इलाके में एक महिला नक्सली को मार गिराया। बारिश के दौरान पूरी रात जेल में चलाया गया सर्चिंग ऑपरेशन। मौसम की मार ने बढ़ाई अन्नदाता की चिंता। खड़ी फसलों पर कीट प्रकोप का खतरा। फसलों को बीमारी लगने के उत्पादन कम होने की आशंका।
पन्ना में जिला अध्यक्ष ने उठाई अस्पताल में रेडियोलॉजिस्ट नियुक्ति की मांग। सोनोग्राफी के लिए गरीबों से लूटी जा रही मोटी रकम। अस्पताल में खुलने से गरीब वर्ग के मरीजों को निःशुल्क सोनोग्राफी का लाभ मिल सकेगा। नर्मदापुरम के पिपरिया बरेली सड़क मार्ग पर देर रात एक बड़ा हादसा हुआ। सड़क हादसे में 5 लोगों की मौत, 6 लोग घायल। शादी में से लौटते समय हुआ हादसा। जशपुर में तेज रफ्तार बोलेरो की ट्रक से टक्कर। हादसे में 6 लोगों को आई गंभीर चोटें। सभी घायलों को भेजा गया जिला अस्पताल। एक घायल को अंबिकापुर किया गया रेफर। अंबिकापुर के आदिवासी इलाकों में सैकड़ों स्कूल शिक्षा से दूर। पढ़ाई के नाम पर बच्चे चरा रहे गाय और बकरी। स्कूलों में बच्चों का नाम दर्ज करने के बाद भी जिम्मेदारी अधिकारी नहीं दे रहे ध्यान। कटनी शहर में स्वच्छता अभियान की उड़ी धज्जियां। कचरा कलेक्शन करने वाली MSW plant के कर्मचारियों ने की हड़ताल। कर्मचारियों की हड़ताल से डोर टू डोर सहित सड़कों पर फैला कचरा नहीं उठा। पेंड्रा में 3 ग्राम पंचायतों की संख्या हुई कम। 162 की जगह अब केवल 159 ग्राम पंचायत ही जिले में रह जाएंगी। कलेक्टर ने जारी किया आदेश। सुकमा के नक्सली संगठन ने खुद को हुए नुकसान का जारी किया ब्यौरा। इस साल नक्सलियों के दक्षिण सब जोनल इलाके में कुल 106 नक्सलियों की हुई मौत। हमले में 76 जवानों की मौत और 90 जवानों के घायल होने का किया दावा। दुर्ग जिले में पीटा एक्ट के तहत बड़ी कार्रवाई। 3 युवती और 3 युवक को पुलिस ने रंगे हाथों किया गिरफ्तार। छावनी थाना क्षेत्र का ये मामला। बलरामपुर के सनावल छात्रावास में अधिक शिक्षा की मनमानी। छात्राओं से कराई जाती है शौचालय की सफाई। छात्राओं को दिया जाता है बासी भोजन। विरोध करने पर हॉस्टल से बाहर निकालने की मिली धमकी। मध्य प्रदेश में अब 9वीं कक्षा में प्रवेश की आयु सीमा का बंधन हुआ खत्म। अब 13 साल से छोटा बच्चा भी ले सकेगा 9वीं कक्षा में प्रवेश। स्कूल शिक्षा विभाग ने जारी किया आदेश। देवास में स्कूलों की मनमानी के खिलाफ भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन ने दिया धरना। 10 सूत्रीय मांगों को लेकर किया विरोध। कार्रवाई नहीं करने पर शिक्षा विभाग को दिया आंदोलन की चेतावनी। छतरपुर में अवैध शराब की बिक्री से परेशान ग्रामीणों ने किया धरना प्रदर्शन। विरोध में एसपी ऑफिस में बैठे ग्रामीण। एसपी से की जल्द समस्या के निराकरण कराने की मांग। जबलपुर में निजी स्कूलों की मनमानी के खिलाफ जिला प्रशासन की हुई कार्रवाई। प्रशासन ने अभिभावकों को फीस वापस करने के स्कूलों को दिए निर्देश। 5 निजी स्कूलों में बढ़ी हुई फीस को अमान्य करने के आदेश हो सकते हैं जल्द जारी। लहार में अवैध तरीके से संचालित हो रहे हैं मैरिज गार्डन। नगर पालिका से मैरिज गार्डन संचालकों ने नहीं कराया रजिस्ट्रेशन। जिम्मेदार अधिकारियों ने दिए जांच के निर्देश। बिलासपुर में खाद्य एवं औषधि प्रशासन विभाग ने नशे के खिलाफ की बड़ी कार्रवाई। 25 मेडिकल स्टोर से नशीली दवाओं के कारोबार का हुआ खुलासा। दोबारा नशीली दवाई बेचते पकड़े जाने पर लाइसेंस होगा बर्खास्त। सागर में 6 बदमाशों ने की एक युवक से मारपीट। मारपीट का वीडियो हुआ सोशल मीडिया पर वायरल। वीडियो के आधार पर पुलिस कर रही मामले की जांच।
कोंडा गांव में 5 जुलाई से लापता हुए 2 नाबालिग बच्चों का अब तक नहीं चल सका कोई पता। 10 दिन से पुलिस लापता बच्चों की कर रही है तलाश। बच्चों के लापता होने से माता पिता हुए परेशान। बुरहानपुर के नेपा नगर में एक खेत में आराम फरमाता दिखा तेंदुआ। मजदूरों ने तेंदुओं के साथ ली सेल्फी। वन विभाग ने ग्रामीणों को मौके से हटाया। तेंदुओं का वीडियो हुआ सोशल मीडिया पर वायरल। मध्य प्रदेश में मानसून की एंट्री के बाद राजधानी भोपाल समेत कई जिलों में हो रही अच्छी बारिश। मौसम विभाग ने कई जिलों में जारी किया अलर्ट। कई जगहों पर बारिश के आसार। इंदौर के युग पुरुष आश्रम से नाबालिग बच्चा हुआ गायब। मानसिक दिव्यांग बच्चे के लापता होने की खबर से मचा हड़कंप। आनंद को हरदा की बाल कल्याण समिति से 10 जनवरी को इंदौर के युग पुरुष धाम में किया गया था शिफ्ट। कोरिया के आनी गांव से वधू के बगैर बेरंग लौटी बारात। शराबी दूल्हे से दुल्हन ने शादी से किया इनकार। बारात में ही नशे में झूमता नजर आया था दूल्हा। सिंगरौली में मजदूरों को मजदूरी नहीं देने के मामले में एसपी ने लिया संज्ञान। ठेकेदार और मकान मालिक को गिरफ्तार करने के दिए निर्देश। ठेकेदार ने काम कराने के बाद नहीं दी थी 24 मजदूरों की मजदूरी।